धर्मेंदर अपने दौर की हिरोईनों में बेहत फीमस थे। उनके फ्लाट करने की आदत और उनकी दिलकशी के किस्से कई हिरोईने आज भी सुनाती है। लेकिन एक शादी शुदा हिरोईन से धर्मेंदर की नस्दीकियों के बाद निर्देशक पती ने कुछ अलग ही किया। हिंदी सिनेमा के ही मैन यानि धर्मेंदर के रोमैंस और उनके रोमैंटिक अंदास के किस्से आपने खूब सुने होंगे। हेमा मालीनी के लिए धर्मेंदर का दिवानापन कुछ ऐसा था कि शोले के सेट पर उनके इर्दगिर्द वो खूब घूमते नजर आते थे। लेकिन धर्मेंदर का दिल सिर्फ हेमा माली पर ही नहीं आया था। बलकि एक सूपर स्टार आक्ट्रेस अधर्मेंदर की नस्दीकियों की खबरों ने उस दोर में खूब सुर्खियां बटोरी थी। बाते और भी आग इसलिए पकड़ने लगी क्योंकि ये सूपर स्टार आक्ट्रेस धर्मेंदर से बड़ी थी उम्र में और शादी शुदा भी थी। इन दोनों की नस्दीकियों की खबरे इस आक्ट्रेस के पदी के पास भी पहुँच गई जो खुद एक बहुत बड़ा निर्देशक रहा है। धर्मेंदर और मीना कुमारी की इन करीबियों पर उनक दिनों खुब बाते हुई। ये जोड़ी कई फिल्मों जैसे फूल और पत्थर, मजली दिदी, चंदन का पालना, पुर्णिमा, काजल जैसी कई फिल्मों में साथ नजर आये थे। फैन और सूपरस्टार के बीज का रिष्टा है। जिसमें पहली बार धर्मिंद्र नजर आये थे। इस फिल्म में हेमा मालिनी लीड रोल में थी। जब अमरोही ने धर्मिंद्र को अपनी फिल्म में लिया तो चारों तरफ हंगामा मच गया। हर कोई हैरान था कि आखिर अमरोही ने मीना कुमारी और धर्मिंद्र की नजर्दीकियों के बाद भी उसे इस फिल्म में ख्यो चुना। हाला कि इस फिल्म में हमा मालि को लीड रोल दिया गया था और उनके पती धर्मिंद्र को उनका गुलाम बनाया गया। जब ये फिल्म रिलीज हुई तो बूरी तरह से फ्रॉप रही। 1983 में रिलीज हुई इस फिल्म को बनने में पूरे 7 साल लगे थे। अमरोही ने अपने इस फिल्म के लिए बॉलिवुट के टेक्नीशियन्स का भी इस्तेमाल किया था। ये फिल्म 10 करोड रुपे के कीमत से बनाई गई थी जो उस दोर की सबसे महंगी भारती फिल्मों में से एक थी। लेकिन हालात तब बदले जब इस फिल्म को दर्शकों ने पूरी तरह से नकार दिया। ये फिल्म सूपर फ्लॉप साबित हुई। इस फिल्म ने पूरी दुनिया में मिलकर 2 करोड रुपे की ही कमाई की। और इस तरह ये हिंदी सिनेमा की सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्म साबित हुई। रजिया सुल्तान में धर्मिंद्र को एक अफ्रिकी गुलाम बनाया गया था। पूरी फिल्म में हिंदी फिल्म का ये हैंसम हांक मू काला की ये नजर आया। जब फिल्म फ्लॉप हुई तो फिल्मी गलियारों में ये खबर खूब उड़ी कि ये रोल करवा कर कमाल ले धर्मिंद्र से बदला ले लिया। हाला की कमाल अमरुही ने इन खबरों पर कहा था कि ऐसा नहीं है। मीना कुमारी की किसी भी बात के लिए वो धर्मिंद्र को जिम्यदार नहीं मानते। साथ ही उन्होंने धर्मिंद्र को इस रोल के लिए इसलिए चुना क्योंकि उनकी उर्दू किसी भी दूसरे एक्टर से काफी अच्छी थी जो इस फिल्म के लिए जरूरी थी। कमाल अमरुही की फिल्म रजिया सुल्तान उस दौर में भले ही एक बड़ी फ्लॉफ फिल्म साबित हुई लेकिन आज इस फिल्म को एक क्लासिक फिल्म के तौर पर याद किया जाता है। ये फिल्म कई माइनों में हिंदी सिनेमा के दुनिया में एक बड़ा कदम थी। इस फिल्म में पहली बार हेमा मालिनी और परविन बॉबी के बीच समलैंगे क्रिश्टों के भी हलकी जलक दिखाई दिये। तो आज के लिए इतना ही हमारे साथ बने रहे बॉलीवुड की अन्य दिलचस्प खबरे जाने के लिए तक तक के लिए नमस्कार।